वेलो फ्रेंट्स। मैं रिम्पल आज लेकर आई हूं आपके लिए बहुत इंट्रस्टिंग चटनी की रेसिपी। इसे आप चटनी या डिप की तरह यूज कर सकते हो। तो यहां मैंने तीन केले लिए तो यह चटने केले की नी बनने वाली है बलकि केले की छिलके की बनने वाली है तो सबसे पहले केले से छिलके अलग कर लेते हैं गुदे का यूज कर लेंगे हम इसी भी सबजी या कोफता बनाने में तो छिलके का काम है हमें तो मैं छिलके केले की चिलके मैंने सारे उतार के रेडि कर लिए यह तुरंथी काला पड़ने लगेगा तो इसे बॉल करना है तो सिट कर लेते किसी बर्तन में पानी में केले को मैंने अच्छी तरीके से पहले ही क्लीन कर लिया था तो अब इसमें डालना है थोड़ा सा हल्दी और नमक और बॉल करना है जब तक इसके चिलके सॉफ्ट न हो जाए बास से साथ मियत में यह हो जाएगा बॉल तो चलो अब इसे बॉल करने के लिए रख देते हैं चिलके बॉल होके रड़ी है लुकवाइस ही देख लो यह विर्कुल सॉफ्ट हो गया है अब केले के चिलके को ऑफिर इसमें जाएगा नमक इन सभी पुर डाल के इसे बारीक पेस्ट थेयार कर लेना है जे अप एक पैस्ट रेडी हो चुका है अब एक पैन मैने हां पे हीट होने के लिए चल County इसमें डालते हैं मस्टर्ड औएTS मस्टर्ड सीट्स और थोड़ा सा ही हिं इन सभी पुल तो पीस्ते वक्त मुझे पानी लगाता थोड़ा तो बस जितना मुझे गाढा करना उतना इसे कुख करना है चार से पार्च मिट लगाता है रड़ी हो चुका है चटनी तो गैस को कर देते है और ऑफ थोड़ा से चट पटा बनाने के लास्ट में कुछ की खटा इसमें डाल तो किसी भी बर्गर में आप बनाओ या कोई भी नाचोस वगेरा खाओ उन सभी के साथ इस डीप को आप सर्फ कर सकते हो इसके टेक्स्टर देख लो बिलकुल चिकना रहता है लुक वाइस बहुत ही इंट्रस्टिंग लगता है टीस्टी बहुत डिफरेंट रहता है मेलते अगली यूनिक रेसिपी के साथ तक के लिए बाबाए